Hello everyone, welcome to Aparna's kitchen. मैं हूं अपर्णा। आज मैं लाई हूं साबुत मूंग की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी। तो ये रेसिपी आपने अभी तक नहीं बनाई होगी, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और यहाँ पे आपको साबुत मूंग लेनी है और मूंग को करीब तीन से चार घंटे के लिए भिगो दीजिए। उसके बाद उसका पानी निकाल दीजिए। तो मैंने इसको पानी निकाल के करीब दो तीन घंटे ऐसे ही रख दिया था, तो इसमें स्प्राउट्स आ गए हैं। तो इस तरह से ये काफ़ी हेल्दी हो जाती है। वैसे तो मूंग वैसे भी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है, प्रोटीन से भरपूर। तो अभी देखिए इसको हम डाल देते हैं ग्राइंडर जार में, थोड़ा सा पानी डाल देंगे और बस इसको हम पीस लेंगे। तो अगर आप बिना पानी के पीस सकते हैं तो बिना पानी के पीस लीजिए। इसका हमें एकदम फाइन पेस्ट चाहिए इस तरह से। तो अभी हमें एक दूसरा ग्राइंडर जार लेना है और बस हम इसमें छः से सात कलियाँ लहसुन की ऐड करेंगे और एक मैंने यहाँ पे प्याज लिया है। तो प्याज को इस तरह से रफली चॉप करके इसमें डाल देते हैं और एक छोटा टुकड़ा अदरक का हम इसमें ऐड करेंगे और दो हम यहाँ पे ग्रीन चिली इसमें ऐड कर देते हैं। तो अगर आपको ग्रीन चिली या फिर चिली कम खाते हैं तो आप यहाँ पे चिली ना ऐड करें। तो अब हम इसको पीस लेंगे। तो इसका हमारा देखिए इस तरह से पेस्ट बन के तैयार हो गया है। तो इसको हम एक बाउल में निकाल के रख लेंगे। और इधर देखिए जो हमारा दाल वाला मिक्सचर है ना, उसको करीब हम दो चम्मच निकाल के अलग रख देते हैं एक बाउल में। इसका यूज हम बाद में करेंगे और कहाँ पे करना है आपको बता दूंगी। तो अभी देखिए जो हमारा ये दाल वाला मिक्सचर बचा हुआ है, इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, करीब चौथाई छोटा चम्मच, और दो से तीन पिंच यहाँ पे हल्दी ऐड करें और थोड़ा सा यहाँ पे मिर्च पाउडर ऐड करें। तो मिर्च पाउडर बहुत थोड़ा ऐड करना है ताकि हमारी जो रेसिपी है बहुत ज़्यादा तीखी ना बने, क्योंकि आगे भी हमें मिर्च पाउडर या फिर मिर्च का यूज करना है। तो अब हम इस मिक्सचर को अच्छे से फेंट लेते हैं। तो अभी हमें यहाँ पे एक कढ़ाई लेनी है। कढ़ाई में करीब तीन चम्मच मैंने ऑयल ऐड किया है सरसों का। बस इसको हम थोड़ा गर्म कर लेंगे और इसमें हम डाल देते हैं करीब आधा छोटा चम्मच जीरा और दो तेज पत्ते को तोड़ के ऐड किया है। और बस इन्हें थर्टी सेकेंड के लिए हम थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। फिर हम यहाँ पे एक प्याज को बारीक काट के ऐड करेंगे। प्याज को भी थोड़ा सा देखिए इस तरह से फ्राई कर लेंगे, बहुत ज़्यादा इसको नहीं फ्राई करना है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं एक छोटा चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर, साथ ही आधा छोटा चम्मच डालना है यहाँ पे जीरा पाउडर। और हमें यहाँ पे जो पेस्ट बना के रखा था वो ऐड करना है। तो लहसुन प्याज अदरक वाला हम पेस्ट ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स एक बात और है, अगर आप लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो लहसुन प्याज के बिना भी इसको बना सकते हैं। तो लहसुन प्याज को आप स्किप कर दें, बाकी सारे मसाले आप इसमें वैसे ही डालें। तो अभी देखिए हम इन मसालों को थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। अब हम यहाँ पे दाल वाला पेस्ट ऐड करेंगे जो अलग निकाल के रखा था। तो इसको ऐड करने से ग्रेवी हमारी थिक बनेगी और टेक्सचर काफ़ी अच्छा आता है। तो बस अब हम यहाँ पे कुछ मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पे आप एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करिए और डेढ़ चम्मच के करीब ऐड करेंगे धनिया पाउडर।
और थोड़ा सा यहाँ पे रेड चिली पाउडर ऐड कर देंगे जो काफ़ी तीखा है। तो यहाँ पे कश्मीरी मिर्च और रेगुलर मिर्च दोनों का यूज़ किया है मैंने। अब हम इन मसालों को इस तरह से फ्राई करेंगे। तो इन्हें हमें थोड़ा सा भून लेना है ताकि मसालों का कच्चापन चला जाए। इसीलिए हम यहाँ पे थोड़ा पानी इसमें ऐड करेंगे और पानी ऐड करने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसमें दाल का मिक्सचर ऐड है, इसीलिए मसाला थोड़ा सा बॉटम में लगने लगता है। और एक मिनट के करीब मसाले को भूनने के बाद हम इसमें एक बड़े टमाटर की प्यूरी ऐड करेंगे। साथ ही हम यहाँ पे करीब चौथाई कप पानी ऐड करेंगे, क्योंकि मसाले को अच्छे से हमें कुक करना है। मसाले में कच्चापन बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। और अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मसाले और टमाटर अच्छे से मिक्स हो गए हैं। बस अब हम यहाँ पे हीट को लो कर देंगे और यहाँ पे हम एक प्लेट को इस तरह से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। अच्छे से ऑयल लगा देना है। तो इस तरह से प्लेट तो सभी के पास होती है, तो प्लेट को अच्छे से ग्रीस कर लीजिए और दाल वाला मिक्सचर हम इसमें पोर कर देंगे और अच्छे से इसको हम स्प्रेड कर देते हैं इस तरह से। अब हम इसको थोड़ा सा टैप कर देंगे ताकि इसमें एयर बबल्स ना रहें। तो अच्छे से इसको दो बार इस तरह से टैप कर दीजिए और बस अब हम कढ़ाई की तरफ चलते हैं। तो देखिए कढ़ाई में हम एक इस तरह से कोई लिड रखेंगे। ये मेरे टिफ़िन की लिड है, आप कोई कटोरी भी ले सकते हैं। तो इसको हम बीच में रख देते हैं और अब हम यहाँ इसमें करीब तीन से चार चम्मच पानी ऐड करेंगे और इसी के ऊपर हम रख देंगे अपनी दाल वाली प्लेट। अच्छे से रख दें और बस इसको अब हम ढक देंगे। तो मसाले में पानी आप ऐड कर दें, नहीं तो मसाला जल जाएगा। तो मसाले में पानी ऐड करें, प्लेट को रख दें और बस इसको हम ढक के करीब दस मिनट के लिए कुक करेंगे। हीट को आप लो रखें और दस मिनट के बाद मैं यहाँ पे इसको चेक कर रही हूँ। तो इसको मैंने पहले भी चेक किया था करीब पाँच से छः मिनट में, तो ये तब ये कुक नहीं हुआ था अच्छे से। अब देखिए अच्छे से कुक हो गया है, हमारा नाइफ अच्छे से क्लीन निकल रहा है। तो अब हम इस प्लेट को हटा लेंगे। आराम से हटाइएगा, बहुत ही ज़्यादा गर्म होती है प्लेट। और जो इस लिड में पानी है इसको हम इसी मसाले में डाल देंगे और इसको हम निकाल देते हैं अलग और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और देखिए पानी इतना डाला था क्योंकि पानी अभी भी इसमें है, तो पानी आप इसमें अच्छे से करीब चौथाई कप पानी डाल के तभी ये वाला प्रोसेस करें, वरना मसाला जलने लगता है। तो बस इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। इसको हम थोड़ा सा कुक कर लेंगे और उसके बाद हम यहाँ इसमें बटर ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने अमूल बटर का यूज़ किया है। आप यहाँ पे फ्रेश क्रीम ऐड कर सकते हैं या फिर आप दूध की मलाई ऐड कर सकते हैं दो चम्मच के करीब, या फिर आप यहाँ पे दो से तीन चम्मच दही ऐड कर सकते हैं। तो कोई भी इसमें कुछ भी ऐड करें, इससे बहुत ही क्रीमी टेक्सचर आता है। और बस बटर के मेल्ट होने तक हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर हम यहाँ पे इसमें पानी ऐड करेंगे, करीब एक कप पानी ऐड करने के बाद इसको हम अच्छे से मिला देते हैं। और फ्रेंड्स अगर आप इस तरह से एक बार ये सब्ज़ी बना के खा लेंगे ना तो बस पनीर खाना भूल जाएंगे। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग ऐसे ये सब्ज़ी बनती है।
तो जिस बाउल में हमारा दाल वाला मिक्सचर था उसमें भी मैंने करीब आधा से पौना कप पानी लिया है, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है और साथ ही थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है। बस इसको ढक के हम पकने देते हैं। हीट को आप यहाँ पे थोड़ा सा लो कर दें और बस यहाँ पे जो हमारा ये प्लेट वाला मिक्सचर है ये अच्छे से ठंडा हो गया है। इसे आप फ्रिज में रख के ठंडा कर सकते हैं। तो मैंने करीब दो से तीन मिनट के लिए इसको फ्रीजर में रख दिया था और ये काफ़ी अच्छे से ठंडा हो गया है। तो ठंडे होने के बाद ही आप इसके पीस इस तरह से निकालें। तो अगर आप इसको गरम-गरम कट करेंगे तो इसके पीस अच्छे नहीं बनेंगे, टूट जाएंगे। तो ठंडा करके ही इसके पीस कट करें और इसे आप अपने मन चाहे पीसेस में कट कीजिए। मैंने इसको स्क्वायर शेप में कट किया है और बहुत ही आसानी से इसके सारे पीस निकल आए हैं। देखिए बहुत ही टेस्टी हैं। इसको आप नाश्ते के जैसे भी खा सकते हैं। थोड़ा सा तेल में फ्राई कर कर तेल मसाला डालिए और इसको थोड़ा सा फ्राई कीजिए। तो अभी देखिए यहाँ पे हमारी जो ग्रेवी है उसमें भी बॉयल आ चुका है। तो यहाँ पे अब हम अपने सारे ये पीसेस ऐड कर देंगे। तो हम आज इसकी सब्ज़ी बनाएंगे। तो सब्ज़ी बना के भी खा सकते हैं और आप इसको नाश्ते के जैसे भी इंजॉय कर सकते हैं। तो सारे पीस यहाँ पे ऐड कर देंगे और बस इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और सब्ज़ी का टेक्सचर आप अभी से देख रहे हैं ना कितना प्यारा लग रहा है। और जब इसमें ये पीसेस पड़ेंगे और ये पीसेस जब कुक होंगे तो ये ग्रेवी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, इसीलिए इसमें ग्रेवी थोड़ी ज़्यादा डाली जाती है। तो बस यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर देंगे। आप यहाँ पे किचन किंग मसाला भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको हम ढक के पका लेंगे करीब तीन से चार मिनट के लिए। और तीन से चार मिनट में हमारी सब्ज़ी देखिए कुछ इस तरह से दिख रही है। और बस इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स ये रेसिपी अगर आप एक बार बना लेंगे तो आप इसको हमेशा ऐसे ही बनाना चाहेंगे, क्योंकि बहुत ही टेस्टी है ये और प्रोटीन से भरपूर है, प्रोटीन, फाइबर, विटामिन्स। तो अब हम यहाँ पे इसमें धनिया पत्ती ऐड कर देंगे। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बिना नहीं जाइएगा। लाइक कीजिए, शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को ज़रूर प्रेस कर लें ऐसे ही इनोवेटिव रेसिपी देखने के लिए। तो मैंने इसको मिक्स कर दिया धनिया पत्ती ऐड कर कर। बस हम इसको ढक देंगे एक मिनट के लिए, फिर हम आपको दिखाते हैं। इस तरह से मैंने देखिए इसको एक मिनट के लिए पकाया है, फिर मैंने इसको ढक के रख दिया है और अभी हमारी यह सब्ज़ी ठंडी हो गई है। और आप देख सकते हैं ना इसका हर एक पीस बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल है। और इस तरह से अगर आपने सब्ज़ी नहीं बनाई है तो एक बार ज़रूर बनाएं। तो आप जिसे भी खिलाएंगे वो ज़रूर पूछेगा कि आपने ये कैसे बनाया है। तो देखिए मैंने इसको सर्व करके धनिया से गार्निश की है, साथ ही इसमें बटर ज़रूर ऐड करें। बटर नहीं है तो आप घी इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन ज़रूर ऐड करें, बहुत ही ज़्यादा औसम इस तरह से टेस्ट आता है। और पनीर को भी फेल करती है ये रेसिपी। तो आप इसको ज़रूर बनाएं, इंजॉय करें रोटी, राइस, पराठे या फिर नान के साथ। बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है। Thank you.